हाय फ्रेंड्स, मेरे Dazzle Classes में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो मैं डेली बेस पर यहां पे करंट अफेयर्स पढ़ाता हूं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। करंट अफेयर्स जो कि पाँच से सात क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आपका कोई भी एग्जाम हो, SSC, RAILWAY, UPSC, bank का हो, चाहे स्टेट का हो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम हो, सभी एग्जाम में आपका करंट अफेयर्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए। आप कोई भी एग्जाम का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देख लीजिए, वहाँ से पाँच से सात क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो करंट अफेयर्स से आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आज हम देखेंगे दो दिसंबर हो गया, तो आज हम दो दिसंबर से करंट अफेयर्स जो इम्पोर्टेंट बनेंगे यहाँ से हम कवर करेंगे। अगर आप चैनल में नए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए, और बेल आइकन को ऑन करके रखिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन, हाल ही में सीमा सुरक्षा बल जिसे हम अब बीएसएफ के नाम से जाना जाता है, जो कि फोर्स से रिलेटेड है। तो हाल ही में इस, जो कि आपके सीमा सुरक्षा बल जिसे बीएसएफ कहते हैं, तो हाल ही में एक दिसंबर 2022 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो छप्पनवा, संतावनवा, अंठावनवा या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा फिफ्टी एट, अंठानवा। जो हाल ही में जो सीमा सुरक्षा बल है बीएसएफ ने हाल ही में एक दिसंबर को अपना एक दिसंबर 2022 को अपना यहाँ अंठावनवा जो कि स्थापना दिवस मनाया है बीएसएफ ने, जो कि आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है बीएसएफ। तो याद रखिए कि इसका सी ऑप्शन सही हो जाए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो कि क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा अंठावनवा जो कि अपना स्थापना दिवस मनाया है बीएसएफ ने, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन तरफ देखते हैं। हाल ही में हाल ही में यस बैंक ने शुरुआती तौर पर एजेंसी फ्लावर्स एआरसी या जेसी फ्लावर्स एआरसी ने कितनी फीसदी हिस्सेदारी खरीदी ली है? तो सात दशमलव नौ प्रतिशत, आठ दशमलव नौ प्रतिशत, नौ दशमलव नौ प्रतिशत या डी है, इनमें से कोई नहीं। हाल ही में यस बैंक ने शुरुआती तौर पर जेसी फ्लावर्स एआरसी यहाँ पे जो कि हिस्सेदारी खरीद ली है नौ दशमलव नौ प्रतिशत। तो हाल ही में यस बैंक ने यहाँ पे खरीदी है जेसी फ्लावर्स एआरसी से लगभग नौ दशमलव नौ प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदी गई है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक जिसे एसबीआई के नाम से जानते हैं, तो हाल ही में जो एसबीआई है यहाँ पे भारतीय स्टेट बैंक के जो बोर्ड ने यहाँ पे उनतीस नवंबर 2022 को बाईस से तेईस के दौरान 2022 और तेईस के दौरान यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बांड जारी करने कितने करोड़ रुपए जुटाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए, तो दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार या डी है, इनमें से कोई। हाल ही में स्टेट बैंक ने यहाँ पे बोर्ड ने, एसबीआई बोर्ड ने यहाँ पे उनतीस नवंबर 2022 को 2022-23 के दौरान यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बांड जारी करके करने के लिए यहाँ पे दस हज़ार करोड़ रुपये जुटाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। तो याद रखिए इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड जारी करने के लिए दस हज़ार करोड़ रुपए जुटाने के प्रस्ताव को यहाँ पे मंजूरी दे दी है। तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के इसका फुल फॉर्म होता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसके शॉर्टकट में एसबीआई बोला जाता है, इसे भारतीय स्टेट बैंक कहा जाता है। इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 को इसकी स्थापना किया गया। तो याद रखिए वनडे एग्जाम में इसकी स्थापना दिवस को पूछ लिया जाता है आरबीआई और इसका तो स्थापना दिवस 1 जुलाई 1955 को इसकी स्थापना किया गया है। इसके वर्तमान में चेयरपर्सन दिनेश कुमार खारे, इसके वर्तमान में चेयरपर्सन है एसबीआई के। और इसका जो हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में इसका एसबीआई का हेडक्वार्टर है, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने 1 दिसंबर 2022 को भी जी ट्वेंटी समूह की भारत की अध्यक्षता के पहले दिन को चिन्हित करने के लिए जी प्रतीक चिन्ह के साथ देश के कितने स्मारकों को रोशन करने का निर्णय लिया है? तो 50, 100, 200, डी है, इनमें से कोई। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने 1 दिसंबर 2022 को जी ट्वेंटी समूह की भारत की अध्यक्षता का पहले दिन ही चिन्हित करने के लिए जी ट्वेंटी प्रतीक चिन्ह के साथ देश में लगभग 100 स्मारकों को रोशन करने का निर्णय लिया गया, जिसमें देश को क्योंकि भव्य तरीके से इसमें सजाया जाएगा और यहाँ पे पर्यटन स्थल बनाया जाएगा। इस स्मारकों को रोशन करने के यहाँ पे केंद्र सरकार ने निर्णय लिया है, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपने पाठ्यक्रम के हिस्से के रूप में भारतीय मानकों को लागू करने के लिए छह इंजीनियरिंग संस्थानों के साथ यहाँ पे समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बीस, N T P C, S J V N या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में बीस, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बीस। तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स, इसका फुल फॉर्म होता है। ये यह जो बीस की बात करी थी, यह उपभोक्ता मामलों और खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के अधीन यह कार्य करती है। इसकी स्थापना 23 दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को इसकी स्थापना दिवस है और हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके जो डायरेक्टर जनरल वर्तमान में परम कुमार जो तिवारी है, प्रमोद कुमार जो तिवारी इसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल है, जो एक आईएएस ऑफिसर है। तो हाल ही में जो बीस नए पाठ्यक्रम को हिस्से के रूप में भारतीय मानकों को लागू करने के लिए छह इंजीनियरिंग संस्थानों के साथ यहाँ पे समझौता किया है, तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, हाल ही में किस राज्य में सिपकोट औद्योगिक पार्क का उद्घाटन किया गया? तो बिहार, असम, तमिलनाडु, डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में तमिलनाडु राज्य में यहाँ पे एक सिपकोट औद्योगिक पार्क का उद्घाटन किया है। तो याद रखिए जो सिपकोट है आपके तमिलनाडु राज्य में स्थित है। तो अभी हाल ही में इस औद्योगिक पार्क का उद्घाटन किया है। जो सिपकोट IT park जो कि एक सूचना प्रौद्योगिकी चेन्नई शहर में स्थित, इसको जो कि उद्घाटन किया गया। यह आपके सिरू जो यहाँ पे जो ये सूचना औद्योगिक प्रौद्योगिकी जो पार्क है चेन्नई शहर में, तो ये आपके जो आपके सिरुसेरी जो IT corridor सेंट्रल जो चिट्टू जिला भारत में यहाँ पे स्थित है। तो सिपकोट जो औद्योगिक पार्क है, ये जो आपके IT park है, याद रखिए सूचना प्रौद्योगिकी पार्क है, जो कि यहाँ चेन्नई शहर में इसको बनाया गया है, सेरू सेरी जिला में। तो याद रखिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे बात करें हम तमिलनाडु, तो यहाँ पे बात करें तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, एम के स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री और श्री आर एन रवि वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल है। तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जियांग जेमिन का निधन हो गया है? तो जापान, चीन, बांग्लादेश, डी है इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में चीन के जो पूर्व राष्ट्रपति है जियांग जेमिन, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, जो कि चीन के पूर्व राष्ट्रपति थे, तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत और किस देश का आर्थिक सहयोग और व्यापार जो समझौता है उनतीस दिसंबर से लागू होगा? तो ऑस्ट्रेलिया, चीन और आपका बांग्लादेश, डी है इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों देशों के बीच यहाँ पे आर्थिक सहयोग और व्यापार पर समझौता उनतीस दिसंबर से लागू होगा। तो याद रखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच यहाँ पे आर्थिक सहयोग और यहाँ पर व्यापार समझौता पर उनतीस दिसंबर से लागू होगा। तो याद रखिए यहाँ पे लागू हो गया है और ऑस्ट्रेलिया और भारत में आयात निर्यात पर आर्थिक सहयोग और व्यापारिक जो लेन देन है इसमें समझौता हुआ है, तो उनतीस दिसंबर से स्टार्ट हो गया है। तो ऑस्ट्रेलिया की बात करें, यहाँ की राजधानी है, कैपिटल है यहाँ की कैनबरा। यहाँ के जो लार्जेस्ट सिटी है, बड़ी सिटी सिडनी यहाँ की लार्जेस्ट सिटी है ऑस्ट्रेलिया की। यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर एंथोनी अल्बनीस जो कि यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, प्राइम मिनिस्टर, याद रखिए एंथोनी अल्बनीस जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में टोयोटा किर्लोस्कर के vice chairman Vikram S Kirloskar के कितनी साल की उम्र में बेंगलुरु में निधन हो गए हैं? तो चौवन, चौंसठ, चौहत्तर या डी है इनमें से कोई। तो हाल ही में टोयोटा जो एक तो कार कंपनी है, तो हाल ही में टोयोटा किर्लोस्कर के वाइस चेयरमैन जो विक्रम एस किर्लोस्कर जो कि टोयोटा कंपनी की कार कंपनी की जो कि वाइस चेयरमैन थे, इनके जो चौर चौंसठ साल की उम्र में इनका निधन हो गया है। तो याद रखिएगा इसका बी ऑप्शन सही हो, तो इसका बी ऑप्शन याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दसवां क्वेश्चन, हाल ही में यूनेस्को द्वारा बेकरी आइटम फ्रेंच बैकेट को कौन सा दर्जा दिया गया है? तो अमृत सांस्कृतिक विरासत, जीवन सांस्कृतिक विरासत या अमूल्य सांस्कृतिक विरासत या डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा अमूर्त सांस्कृतिक विरासत। तो हाल ही में यूनेस्को द्वारा यहाँ पर बेकरी आइटम को, यहाँ पे फ्रेंच बैकेट को, जो आपके बेकरी आइटम है फ्रेंच बैकेट, इसको यहाँ पे यूनेस्को द्वारा अमृत सांस्कृतिक विरासत में इसको दर्जा दिया है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो यूनेस्को ने बेकरी आइटम जो बेकरी में रहता है खाने के लिए, जो बैकेट जो नाम है इसका आइटम है फ्रेंच बैकेट, तो इसको आपके अमृत सांस्कृतिक विरासत के रूप में इसको दर्जा दिया है, दिया दिया गया है। तो यह यूनेस्को द्वारा दिया गया है, याद रखिए। तो अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय जिसे एनएसओ कहा जाता है, तो इसके डेटा अनुसार 2022-23 की जुलाई सितंबर तिमाही के लिए भारत के सकल जो सकल घरेलू उत्पाद है जीडीपी की वृद्धि दर कितनी नापी गई है? तो पाँच दशमलव तीन प्रतिशत, छः दशमलव तीन प्रतिशत, सात दशमलव तीन प्रतिशत या डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा छः दशमलव तीन प्रतिशत। तो हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय जिसे एनएसओ कहा जाता है, इसके अनुसार यहाँ पे डाटा के अनुसार यहाँ पे पता चलता है 2022-23 के जुलाई सितंबर तिमाही के लिए भारत में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी की वृद्धि दर छः दशमलव तीन प्रतिशत यहाँ पे एनएसओ द्वारा इनके डेटा अनुसार जुलाई सितंबर महीने के लिए भारत में जो सकल सकल घरेलू उत्पाद है जीडीपी कहा जाता है, जो कि वृद्धि दर छः दशमलव तीन प्रतिशत बताई गई है। तो यह आपके राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा इसको डाटा को बताया गया है। तो इसका बी ऑप्शन छः दशमलव तीन प्रतिशत याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत अमेरिका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास 2022 किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, असम, डी है इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में अमेरिका और भारत के बीच यहाँ पे जो भी संयुक्त सैन्य अभ्यास है, तो दोनों देशों के बीच के सेना के बीच ये अभ्यास है, कैसे बेहतर से बेहतर हम हम दुश्मनों से कैसे लड़ पाएँ, ऐसे ऐसे टाइप के यहाँ पे जो अभ्यास होता है इन दोनों देशों के बीच। तो हाल ही में जो सैन्य अभ्यास है युद्ध अभ्यास 2022 आपके उत्तराखंड राज्य में इसका आयोजन किया जा रहा है। तो इसका बी ऑप्शन उत्तराखंड सही हो जाएगा, तो याद रखिएगा। तो यहाँ पर बात करें उत्तराखंड, उत्तराखंड की विंटर में यहाँ के जो कैपिटल होती है देहरादून, और समर सीजन में यहाँ की गैरसैंण कैपिटल है, और पुष्कर सिंह धामी यहाँ के मुख्यमंत्री है, और पूर्व लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह यहाँ के राज्यपाल है। तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में आंकड़ों के अनुसार 2018 से 20 के दौरान भारत में मातृ मृत्यु जो अनुपात है जिसे एमएमआर कहा जाता है, तो कितनी रही है? तो छियानवे प्रति लाख जीवन जन्म, संतानवे प्रति लाख जीवन जीवित जन्म, या अंठानवे प्रति लाख जीवित जन्म, या डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपके आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा जी। तो हाल ही में आंकड़ों के अनुसार दो हज़ार अठारह बीस, अट्ठारह से बीस जो ईयर है, इसमें यहाँ पे आंकड़ों से पता चलता है कि जो भारत में जो मातृ जो मृत्यु अनुपात है यहाँ पे लगभग संतानवे प्रति लाख जीवित जन्म, जो कि यह मातृ मृत्यु अनुपात इसको जो कि आंकड़ों से पता चला है। तो याद रखिएगा इसके संतानवे प्रति लाख जीवित जन्म यहाँ पे आंकड़ों अनुसार 2018 से 20 के दौरान भारत में मातृ मृत्यु जो अनुपात है एमएमआर यहाँ पे संतानवे प्रति लाख जीवित जन्म नापी गई है। तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व बैंक के माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ के अनुसार 2022-23 में भारत में अपेक्षित प्रेषण प्रवाह कितना है? तो 90 बिलियन अमेरिकी डॉलर, 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर या 150 बिलियन अमेरिकी डॉलर या डी है इनमें से कोई। तो हाल ही में 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर यहाँ पे जो कि विश्व बैंक के माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ के अनुसार 2022-23 में भारत में अपेक्षित जो प्रेषक प्रवाह है लगभग 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर बताया गई है। तो इसका बी ऑप्शन याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, नागालैंड कितनी दिसंबर को अपना राज्य दिवस मनाता है? तो एक दिसंबर, दो दिसंबर, तीन दिसंबर या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में नागालैंड ने अपनी स्थापना दिवस एक दिसंबर को मनाया था। तो आज ही के दिन एक दिसंबर को नागालैंड जो कि राज्य जो कि स्वतंत्र हुआ था। तो हाल ही में जो नागालैंड है एक दिसंबर को अपना राज्य दिवस ये मतलब स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो स्थापना होने के कारण जो नागालैंड है तो अपना स्थापना दिवस मनाया है एक दिसंबर को, तो याद रखिए। तो यहाँ पे बात करें हम नागालैंड की, नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। नेफियो रियो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और जगदीश मुखी वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल है। तो एक दिसंबर को नागालैंड ने अपनी स्थापना दिवस मनाया है। तो ये सब फैक्ट को याद रखिएगा। तो आज के करंट अफेयर्स कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर चैनल में नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन डेली बेस पे पहुंच पाए। मैं रोज डेली बेस पे करंट अफेयर्स आठ बजे अपलोड कर देता हूं, तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही। अच्छा लगे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए। Thank you.